फ्रेंड्स सब्स्राइब किजिए घरसंसार हेल्थ केर को और दबाईए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आप देख सके हमारे वीडियो को सबसे पहले घरसंसार हेल्थ केर में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ घुटनों के दर्द की समस्या आजकल आम होती जा रही है कई बार ऐसा भी होता है कि किसी कारण वश्य चोट लग जाने से या बढ़ती उम्र के कारण या फिर प्रिद्धा वस्था में हड्डियों के कमजोर हो जाने से अकसर घुटने में दर्द होने लगता है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको घुटने के दर्द से रहात दिलाने के लिए कुछ घरेलो नुस्खे बता रहे हैं जिनका उपयोग करने पर लगबग साथ दिन में ही आपको घुटनों के दर्द से रहात मिल जाएगी तो आली जानते हैं इन नुस्खों के बारे में किसी चोट का दर्द हो या घुटने का दर्द आप इस दर्द निवारक हलदी के पेश्ट को बना कर अपनी चोट के अस्थान पर या घुटनों के दर्द के अस्थान पर लगाईए इससे बहुत जल्दी आराम मिलता है दर्द निवारक हल्दी का पेश्ट कैसे बनाएं? इसके लिए आप सबसे पहले एक छोटा चमच हल्दी पॉडर लें और एक चमच पीसी हुई चीनी और इसमें आप बुरा या शहद मिला लें और एक चुट की चूना मिला दें और थोड़ा सा पानी डाल कर इसका पेश्ट जैसा बना लें इस लेप को बनाने के बाद आप इसे हाथ की मदद से जहां चोट का दर्द हो या घुटने के दर्द हो उस स्थान पर लगा दें और उपर से क्रेब बेंडेज या कोई पुराना सूती कपड़ा बांध दें और इसको राद बर लगा रहने दें और सुबहा साधे पानी से इसे धोलें इस तरह से एक सप्ताह से लेकर दो सप्ताह तक ऐसा करने से आपके घुटने की सूजन मन स्पेशियों में खिचाओ अंदरूनी चोट होने वाले दर्द में बहुत जल्दी अराम मिलता है और दर्द को जड़ से खात्म कर देता है इसके अलावा आप सौट की मदद भी ले सकते हैं सौट भी एक बहुत अच्छा दर्द निवारक दवा के रूप में फायदेमन साबित हो सकता है सौट से दर्द निवारक दवा बनाने के लिए आप एक छोटा चममच, सौट का पाउडर व थोड़ा अवश्यक्ता अनुसार, तिल का तेल इन दोनों को मिला कर एक कड़ा पेश्ट जैसा बना लें दर्द या मोच के स्थान पर या चोट के दर्द में आप इस दर्द निवारक सौट के पेश्ट को हलके हलके प्रभावित स्थान पर लगाएं और इसको दो से तीन घंटे तक लगा रहने दें इसके बाद इसे पानी से धोलें ऐसा करने से एक सब्तह में आपको गुटने के दर्द में पूरा आराम मिल जाता है और अगर मन्स पेश्यों में भी खिचाओ महसूस होता है तो वह भी जाता रहता है इसके अलावा सर्दियों के मौसम में रोजाना पान से छे खजूर खाना बहुत ही लापदायक होता है खजूर का सेवान आप इस तरह भी कर सकते हैं रात के समय छे से साथ खजूर पानी में भीगो दें और सुबहा खाली पेट इन खजूर को खालें और साथ ही वहाँ पानी भी पी लें जिसमें आपने रात में खजूर भीगोए थे या घुटनों के दर्द के अलावा आपके जोडों के दर्द में भी आराम दिलाता है तो ये दे फ्रेंस घुटनों के दर्द की दबा मात्र साथ दिन में दर्द गायब तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो में मैं आपसे फिर मिलूँगा, तब तक के लिए नमस्कार फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेर करना ना भूलें, साथी साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें हम कामना करते हैं कि आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्त रहे धन्यवाद